So hello everyone, welcome to Engineers Career Point platform. My name is Gurvinder. So आज का जो मेरा वीडियो है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर है, that is a test series, online test series specially. बहुत स्टूडेंट मेरे को कॉल करते हैं, जैसे सर अभी जस्ट मेरी एक बात हो की जहाँ से मेरे को आइडिया कंसीव हुआ है कि इसके रिलेटेड वीडियो बना लेनी चाहिए। हरियाणा में जैसे अभी एग्जाम है असिस्टेंट एनवायरनमेंट इंजीनियर का, प्रीलिम्स एग्जाम है, ऑब्जेक्टिव एग्जाम्स हैं। अब उसमें जैसे मेरे को स्टूडेंट ने कॉल करके बोला कि सर मेरा प्रिपरेशन का लेवल अच्छा है लेकिन मेरे Test Series में मार्क्स बहुत कम आ रहे हैं, तो मेरे को उससे मेरा कॉन्फिडेंस लो जा रहा है। तो अब मैं मेरा जो आज वीडियो का बनाने का जो एजेंडा है, जो पर्पस है, वो ये है कि Test Series में तुम्हें एक्सपेक्टेशन क्या करनी है, Test Series का पर्पस क्या है, वो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मेजोरिटी आप मान के चलो कि आप लोगों की एक्सपेक्टेशन से कम ही रहेंगे आपके जो Test Series में मार्क्स हैं। उसके पीछे कुछ रीजंस हैं। पहला चीज, अगर तो Test Series बहुत ज्यादा ऑथेंटिक बनी हुई है then only you can relate, authentic and realistic. इसका मतलब क्या है कि कभी-कभी क्या होता है कि एग्जामिनर, और ये एक्चुअल एग्जाम में भी होता है कि आपको लेट us suppose hundred questions का एक पेपर है तो उसमें 10 से 15 क्वेश्चन वो ऐसे डालेगा जिससे आपका टाइम वेस्ट होगा ही होगा, और अगर आपने वहां पे बहुत ज्यादा टाइम दे दिया तो ऑटोमेटिकली तुम्हारे मार्क्स कम चले ही जाएंगे। पहला पॉइंट। <coughs> दूसरा जो पर्पस ये होता है जिसके पीछे एक्चुअल में तुम्हें Test Series लगानी चाहिए, सबसे पहले तो तुम्हें अपना कंटेंट को बहुत अच्छे तरीके से तैयार कर लेना है। उसके बाद हमें क्या करना है, जब हम Test Series लगाते हैं तो एक्चुअल में जो Test Series का पर्पस है, जो आपके मार्क्स आए उससे ज्यादा कुछ भी प्रेडिक्ट मत करो, पहला पॉइंट। दूसरा, हमें क्या करना है कि जो आपको जो Test Series का पर्पस है वो ये है कि हमें ये देखना है कि जब हम एक्चुअल एग्जाम में जाएंगे, एक्चुअल एग्जाम में जाने से पहले या एक्चुअल एग्जाम के अंदर मैं क्या मिस्टेक्स कर सकता हूं, किस तरह की मिस्टेक्स कर सकता हूं, या किस टाइप के क्वेश्चन जो मेरे से नहीं बनेंगे फाइनल एग्जाम के अंदर, वो सारा का सारा पर्पस है Test Series लगाने का। पहला कि आपसे क्वेश्चन ही नहीं बन रहा। मैं बताता हूं कि आपको Test Series में क्या दिक्कतें आएंगी। पहला एक होगा कि आपको क्वेश्चन बन ही नहीं रहा है, पहली बार सुना हुआ है, वो आप पूरे के पूरे जितना नंबर ऑफ क्वेश्चंस हैं उसमें 10 से 15%, 10% मान के चलो कि आपको ऐसा क्वेश्चन मिलेगा जो आपको लगेगा या इसके बारे में तो मैंने कभी सुना ही नहीं है, तो 10% तो वो हो गया। उसके बाद अब ऐसे क्वेश्चंस को करने का तरीका ये होता होता है कि इसको जैसे जैसे ऐसे ऐसे क्वेश्चन, जैसे आप जब प्रैक्टिस कर रहे हैं क्वेश्चन, तो ऐसे आपको बहुत टाइप ऑफ क्वेश्चन मिलेंगे जो आपको सिंपल डायरेक्टली याद रखने वाले हैं। उसको एक अलग से एक कॉपी लगा के, मैंने पहले भी इसके रिलेटेड वीडियो बनाया था कि how you can get extra ten to fifteen marks. तो उसका तरीका ये है कि जो भी आपको ऐसे याद रखने वाले क्वेश्चंस मिलेंगे, डायरेक्ट वाले क्वेश्चन मिलेंगे, जो समझने का जिसका कोई मतलब नहीं है, उसको एक अलग से कॉपी बना के उसके अंदर लिखते रहिए याद करने वाली चीजें।
दूसरा टाइप ऑफ क्वेश्चन मिलेगा कि यस मेरे को आता तो है लेकिन मैंने मिस्टेक कर दिया। अब मिस्टेक करी कर रहा है तो अब ये मिस्टेक ठीक है, अच्छी बात है कि Test Series में हो गया। यही मेन पर्पस है कि जो तुम एक्चुअल एग्जाम में जाके गलतियां करोगे ड्यू टू एनी रीजन, नहीं आता, कंसेप्ट नहीं आता, कंसेप्ट आता है लेकिन स्टिल मैंने गलत कर दिया, उसमें गलती के पीछे भी बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं। पहला रीजन, रीजन ये हो सकता है कि मैंने हड़बड़ाहट में जल्दी जल्दी में करने के चक्कर में मैंने ए पुट करना था, मैंने बी कर दिया, बी करना था मैंने सी कर दिया। दूसरा कि मेरे को जो है कैलकुलेशन मिस्टेक मैंने कर दिया, कैलकुलेशन मिस्टेक कि भाई ऊपर ध्यान ही नहीं दिया, टू बाई फोर है, कैलकुलेशन करने के टाइम पे वहां पे कुछ मल्टीप्लाई कर दिया, प्लस माइनस की जगह, ऐसी मिस्टेक्स हो गई। तीसरा यूनिट से रिलेटेड मिस्टेक्स, तो यूनिट मेरे को कन्वर्ट करना भूल गए कि जब आप फॉर्मूले के अंदर वैल्यूज पुट कर रहे हो तो सभी आपको पता है कि एक ही यूनिट में होनी चाहिए, तो वहां पे आपने मिस्टेक कर दिया। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है। कहने का मतलब ये कि ओवरऑल Test Series का जो पर्पस है, ऑब्जेक्टिव को समझो क्या चीज है, वो ऑब्जेक्टिव समझना जरूरी है। स्पेशली जिनका जो प्रिपरेशन का जो लेवल है वो बहुत ही ज्यादा अच्छा नहीं है, मतलब अबव एवरेज है लेकिन एक्सेलेंट नहीं है, खासकर उनके लिए जो मिस्टेक करेगा Test Series में जाके। इस प्रेशर में तुम लोग Test Series करोगे कि मेरे को इसको निकालना है पेपर को, और उस चक्कर में तुम गलतियां करोगे, वो गलती वो गलत आंसर मार्किंग भी हो सकता है, वो गलती कुछ क्वेश्चंस में सिली मिस्टेक भी हो सकता है, कैलकुलेशन मिस्टेक हो सकती है, हड़बड़ाहट हो सकती है, एक प्रेशर हो सकता है। तो ये सारी की सारी की चीजों को आपने ध्यान में रखते हुए Test Series लगानी है और उसको बाद में प्रॉपर एनालिसिस करना बहुत ज्यादा जरूरी है कि जब आपने पूरा Test Series कर लिया, बाद में मेरे आए 100 में से 50 नंबर, लेकिन मेरी, मैं इस 100 में से 80 नंबर ला सकता था। लिसन मी वेरी केयरफुली कि 100 नंबर का जो पेपर है उस 100 में से आपके आए Test Series में 50 नंबर, लेकिन अगर मैंने जब उसके बाद एनालिसिस किया पूरे सारे क्वेश्चंस को उठा के कि यार इसमें से तो ये मैं क्वेश्चन कर सकता था, मैंने किए, मेरी गलती हुई, तो उस 100 में से तुम 80 नंबर ला सकते थे। तो ये जो 30 नंबर का जो गैप है, तुम गलती जो करके आ रहे हो, जो भी रीजन है उसके पीछे बहुत सारे रीजन तुम ऑटोमेटिकली आइडेंटिफाई कर लोगे जब तुम एग्जाम के एंड में अपना एनालिसिस करोगे। तो उसे 50 को 80 तक लेके आना है। जब तुमने पहला टेस्ट लगाया, जब तुमने लास्ट टेस्ट लगाया, डेफिनेटली यस ये जो डिफरेंस है 50 से 80 वाला, ये कम से कम 50 से 75 तक पहुंचना चाहिए, तभी आपको उसका Test Series का फायदा होगा। अदरवाइज ओनली इस चीज पे कि मैंने टेस्ट दिया, मेरे नंबर कम आ गए और मैं उस टेंशन में आ जाऊं, उस प्रेशर में आ जाऊं कि भाई मेरे तो तैयारी नहीं है, तो वो टोटली रॉन्ग हो जाएगा। एनालिसिस Test Series के एंड में करना बहुत ज्यादा जरूरी है, सो that कि तुम्हारा मिस्टेक ना हो एक्चुअल एग्जाम के अंदर। तो ये बड़ा सिंपल सा पर्पस है Test Series लगाने का। दूसरा डेफिनेटली ये तो होता ही है कि मेरे को कुछ नए क्वेश्चन सीखने को मिलते हैं Test Series में। अभी हरियाणा के लिए जो चल रहा है, जिसके लिए हमने डेडिकेटेड Test Series भी लॉन्च किया हुआ है, उसको भी बहुत बच्चे लगा रहे हैं, उसमें भी बहुत बच्चे जो हैं जो रैंकर 1 आ रहे हैं या रैंकर 30 आ रहे हैं या 50 आ रहे हैं या 500 आ रहे हैं, जैसे इतना कैंडिडेट तो ज्वाइन किया हुआ है YourPedia को, Engineers Career Point को, एचपीएससी के लिए। अब नेक्स्ट जो टर्न आएगा वो मेंस वाला आएगा। तो ये पर्पस है बड़ा सिंपल सा। अब ये चीज़ हर एग्जाम के लिए एप्लीकेबल है, चाहे वो GATE का एग्जाम है, चाहे StateJE एग्जाम है, या कोई भी एग्जाम है, हर चीज़ के लिए एप्लीकेबल है कि Test Series का पर्पस क्या है, तुमने यहाँ से लर्निंग क्या करनी है, कैसे तुम्हें अपनी मिस्टेक्स को, अ, जो है फाइनल एग्जाम में रिपीट नहीं करना है जो तुम अपनी Test Series में लगा रहे हो, राइट। और डिस्कशन करना चाहते हो कि सर मेरे को ये प्रॉब्लम्स आ रही है, तैयारी मेरी अच्छा है लेकिन मेरे मार्क्स नहीं आ रहे हैं, you can directly call me और you can fill the google form. Preparation चल रही है, सारे एग्जाम्स को लेकर प्रिपरेशन चल रहा है, कोई भी आप एग्जाम से प्रिपरेशन करना चाहते हो तो आप हमारे साथ Engineers Career Point की टीम के साथ जुड़ के अपना प्रिपरेशन कर सकते हैं। Right everyone, thank you and all the best.